Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों हम हैं ECHS की साइट पे और यहाँ पे देखेंगे कि मध्य प्रदेश में किस डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पे वैकेंसी पब्लिश हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे हम देख पा रहे हैं जो जबलपुर रीजन है ECHS का, तो इसमें तो ये जो 4 अगस्त और 25 अगस्त की डेट दिखाई दे रही है ये तो निकल चुकी है इनकी डेट। इसमें हम देख लेते हैं ये वाला 20 सितंबर 2023 वाला employment of contractual staff for E C H E C H S polyclinic. इसमें हम इसको क्लिक करते हैं, पीडीएफ मिलेगी, देखते हैं क्या है। तो दोस्तों इसमें जो पीडीएफ है एक्चुअल में है तो ये साइट का, लेकिन इसमें पीडीएफ जो है वो पेपर के पेज की है। जैसे इन लोगों ने दिया होगा पब्लिश करने के लिए न्यूज़पेपर में, उसकी कटिंग को ही इन्होंने अपलोड कर दिया है। तो ये हिंदी वाला हम देख लेते हैं। भूतपूर्व सैनिक अंशदायी स्वास्थ्य योजना ECHS रोजगार सूचना, तो इसमें अनुबंध आधार पर 11 माह के लिए असैनिक एवं एक सर्विसमैन हेतु 12 माह के लिए आवेदन आमंत्रित किया जाता है। तो मेडिकल ऑफिसर की है पचहत्तर हज़ार रुपये वेतनमान के साथ, रिक्तियों की संख्या दो। डेंटल हाइजीनिस्ट की है एक पोस्ट अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये दिया जाना है। फिर है दोस्तों फार्मासिस्ट, तो इसमें पीसीबी के साथ टेन प्लस टू या बी फार्मा एवं डिप्लोमा फार्मेसी पाँच वर्ष का अनुभव, एक पोस्ट अट्ठाईस हज़ार एक सौ मासिक मानदेय। Data entry operator clerical staff में ग्रेजुएट श्रेणी वन एवं पाँच वर्ष का अनुभव, एक पोस्ट सोलह हज़ार आठ सौ रुपये। क्लर्क क्लेरिकल ट्रेड एएफ में ग्रेजुएट श्रेणी फर्स्ट एवं पाँच वर्षों का अनुभव, एक पोस्ट उन्नीस हज़ार सात सौ रुपये। चपरासी आठवीं वर्ग या जीडी ट्रेड एएफ तथा पाँच वर्ष का अनुभव, एक पोस्ट सोलह हज़ार आठ सौ रुपये। ये अब देखते हैं ECHS polyclinic रीवा के लिए। तो नर्सिंग असिस्टेंट की वैकेंसी विज्ञान के साथ टेन प्लस टू एवं जीएनएम डिप्लोमा श्रेणी ईएसएम श्रेणी नर्सिंग में तथा पाँच वर्षों का अनुभव, एक पोस्ट है अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये मासिक मानदेय। lab assistant डीएमएलटी तीन साल का अनुभव, एक पोस्ट अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये मासिक मानदेय। क्लर्क ग्रेजुएट पाँच वर्षों का अनुभव क्लेरिकल ए ट्रेड एएफ में एक पोस्ट सोलह हज़ार आठ सौ रुपये मासिक मानदेय। इसी तरह ECHS polyclinic सतना के लिए डेंटल ऑफिसर की पोस्ट है। बीडीएस तीन साल के अनुभव के साथ पचहत्तर हज़ार रुपये मासिक मानदेय, सिंगल पोस्ट है। डाटा एंट्री ऑपरेटर ये ECHS जबलपुर के लिए है। ग्रेजुएट श्रेणी first clerical trade AF में और पाँच वर्षों का अनुभव, एक पोस्ट सोलह हज़ार आठ सौ रुपये मासिक मानदेय। नियम, शर्तें, आवेदन प्रपत्र, वेतन इत्यादि के लिए W W dot E C H S dot G O V dot in में देखें। यहाँ पे फ़ोन नंबर लिखा हुआ है, यहाँ पे आप संपर्क कर सकते हैं। आवेदन प्राप्त की अंतिम तारीख 20 सितंबर 2023 निर्धारित की गई है, दोपहर तीन बजे तक। आप ये सारी चीज़ें वहाँ पे देख सकते हैं। आवेदन को station cell E C H S H Q M B area जबलपुर Madhya Pradesh four eight two zero zero one को भेज सकते हैं। और दोस्तों यही विज्ञापन इसमें ऐसा भी दिया हुआ है, तो जो हिंदी वाला था उसको मैंने देख लिया है। फ्रेंड्स, इसका जो सोर्स है मैंने आपको बता दिया, ECHS की साइट ही है, लेकिन इसका जो विज्ञापन दिया हुआ है वो पेपर की कटिंग के रूप में दिया हुआ है। फ्रेंड्स, पुनः रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नए नोटिफिकेशन नए विज्ञापन के साथ मिलता हूँ। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।